नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। बुधवार के दिन गौरी पुत्र गणेश का दिन है और बुधवार के दिन कुछ ऐसे कार्य हैं जिनको भूल कर भी नहीं करना चाहिए, वरना आर्थिक नुकसान होगा और माँ लक्ष्मी चली जाएगी दूसरों के घर। तो आइए जानते हैं लक्ष्मी को प्रसन्न करने, रिद्धि सिद्धि के दाता गणेश जी को प्रसन्न करने बुधवार के दिन क्या ना करें। ज्योतिष कहता है कि बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा करने से आपका बुध ग्रह मजबूत होता है और अगर गड़बड़ है तो शांति होती है। बुधवार के दिन अगर थोड़े बहुत उपाय कर लें तो जीवन के हर कष्ट ही दूर हो जाते हैं। क्योंकि बुधवार का जो स्वामी ग्रह है वो बुध है और बुध ग्रह को बुद्धि का कारक, विवेक का कारक, संचार का कारक, वाणी का कारक माना जाता है। कहा जाता है कि बुधवार के दिन कुछ विशेष कार्य हैं जो नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में मुश्किलें बढ़ जाती है और मुश्किलें का दौर शुरू हो जाता है। क्या नहीं करना चाहिए तो चलिए जानते हैं। देखिए, किसी से भी धन का लेन देन ना करें, यानी किसी को ना तो उधार दीजिए और ना ही लीजिए। माना जाता है ऐसा करने से आर्थिक मामलों में सफलता नहीं मिलती। बुधवार के दिन लिया गया धन या दिया गया धन लाभकारी होता है, लेकिन लेन देन करने से आर्थिक नुकसान होता है। इसीलिए बुधवार के दिन कर्ज लेने से बचना चाहिए, देने से बचना चाहिए। कड़वे वचन ना कहें। बुध ग्रह को वाणी का कारक कहा गया है, आपके संवाद का कारक है। तो बुधवार के दिन मीठे वचन बोलें तो अच्छा रहेगा, प्रेम बढ़ेगा, जीवन में धन की मुश्किलें दूर होंगी, घर का वातावरण अच्छा रहेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी। बुधवार के दिन भूल कर भी काला कपड़ा ना पहने। बुधवार के दिन अगर वैवाहिक जीवन को सुखी रखना है, पति की लंबी आयु चाहिए तो महिलाओं को काले वस्त्र नहीं धारण करना चाहिए और शादीशुदा जो महिलाएं हैं काले रंग के आभूषण तो कभी भी ना पहने। बुधवार के दिन पश्चिम दिशा की तरफ यात्रा भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि पश्चिम दिशा की ओर दिशाशूल होता है और इसीलिए इस दिशा की यात्रा ना करें। बुधवार के दिन ज्योतिष के अनुसार धन का सौदा, किसी भी तरह का सौदा या निवेश नहीं करना चाहिए। और बुध को मजबूत करने के लिए हरी चीजें घर लाइए, जैसे हरा धनिया, पालक, सरसों का साग या फिर हरी मिर्च, अमरूद, ये सभी चीज़ें ला सकते हैं। और इस दिन घर आए किसी गरीब का आप दान जरूर दें और जो किन्नर है ना, अगर वो आपको मिल जाए तो उन्हें भेंट में कुछ पैसे ज़रूर दें। कोई छोटी कन्या है तो चॉकलेट वगैरह दें और इस दिन पान नहीं।
खाना चाहिए। बुधवार के दिन दूध भी नहीं जलाना चाहिए। जलाते हैं ना, गाढ़ा करते हैं ना, नहीं करना चाहिए। जैसे खीर रबड़ी वगैरह नहीं बनानी चाहिए। इस दिन कुछ नया सामान जैसे कि कपड़ा है, जूते हैं, खरीदिए मत। लेकिन अगर आप बुधवार के दिन आपके घर में नया कपड़ा है, आप उसको पहनते हैं तो हमेशा ही आपको नया पहनने के अवसर मिलते रहेंगे। और पान तो बिल्कुल भी नहीं खाइएगा, बुधवार के दिन पान नहीं खाना चाहिए। हाँ, आप गणेश जी को पान अर्पित कर सकते हैं। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।